हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार कहानी, जिसको पढ़कर आप सीखेंगे कि किस तरीके से इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ते हैं। इस स्टोरी से आप नए नए वर्ड्स भी सीखेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। जो स्टोरी है इसका नाम है the bird with two heads. The bird, bird कहते हैं पक्षी को, विद two heads यानी कि दो सिर वाला पक्षी, जिसके दो सिर होते हैं। तो ये जो कहानी है किसके बारे में है? एक दो सिर वाले पक्षी के बारे में है। There lived a two headed bird named Bharunda. There lived एक बार रहता था, ए एक, ए यहाँ पर क्या है? आर्टिकल है। आर्टिकल कितने होते हैं? तीन होते हैं। कौन कौन से? A and the. Two headed दो सिर वाला बर्ड पक्षी, नेम्ड जिसका नाम था भरूंडा। भरूंडा यानी कि दो सिर वाला पक्षी। एक बार एक दो सिर वाला पक्षी भरूंडा रहता था। One day he found a golden fruit. One day एक दिन, ही उसे, ही यहाँ पर किसके लिए यूज किया गया है? भरूंडा बर्ड के लिए। उसको फाउंड मिला, आ गोल्डन, आ एक गोल्डन सुनहरा फ्रूट फल। एक दिन उसे एक सुनहरा फल मिला। One of the two heads started eating the fruit. One of the two दोनों में से एक, हेड्स सिर ने, दोनों सिरों में से एक ने स्टार्टेड शुरू किया, ईटिंग, ईटिंग मीन्स होता है खाना, द फ्रूट फल को। तो द क्या है यहाँ पर? आर्टिकल है। दोनों सिरों में से एक सिर ने फल को खाना शुरू किया। And found it very tasty. And, and means होता है और, एंड यहाँ पर क्या है? कंजक्शन है। फाउंड पाया, पाया या मिलना, तो यहाँ पर इसका मीनिंग है पाया। इट इसे, किसके बारे में इट यूज किया गया है? किसके लिए? फल के लिए। वेरी बहुत टेस्टी स्वादिष्ट, और उसे यह फल बहुत ही स्वादिष्ट लगा। The other head said, the other दूसरे हेड सिर ने, सेड कहा, दूसरे सिर ने कहा, let me also taste the fruit. Let me मुझे भी करने दो, ऑल्सो टेस्ट स्वाद, द फ्रूट फल का, मुझे भी इस फल का स्वाद चखने दो। The first head replied, the first पहले हेड सिर ने, रिप्लाइड उत्तर दिया, पहले सिर ने उत्तर दिया, we have only one stomach. We have हमारे पास है, ओनली केवल, तो ओनली क्या है यहाँ पर? एडवर्ब है। वन एक, स्टमक पेट, हम दोनों के पास केवल एक ही पेट है। Whichever head eats the fruit will go to the same. Whichever जो भी हेड सिर ईट्स खाता है, कि हम दोनों में से जो भी सिर खाता है, द फ्रूट फल विल जाएगा गो टू द सेम बिल्कुल उसी स्टमक पेट में, कि हम किसी भी सिर के द्वारा, मुंह के द्वारा खाएं, जो खाना है वो सेम ही पेट में जाएगा क्योंकि हमारा पेट एक ही है। Later one day the other head found a tree bearing poisonous fruits. Later, later means होता है बाद में, बाद में वन डे एक दिन, द अदर हेड दूसरे सिर को फाउंड मिला, ए ट्री एक पेड़, बियरिंग जिस पर लगे हुए थे पॉइजनस जहरीले फ्रूट्स फल। बाद में एक दिन दूसरे सिर को एक जहरीले फलों से लदा हुआ पेड़ मिला। He took the poisonous fruit and told the first head. He उसने, टुक मीन्स लिया, क्या? ही टुक उसने लिया, द पॉइजनस जहरीला फ्रूट फल, उसने जहरीला फल वहां से तोड़कर ले लिया। एंड और told the first head, and और टोल्ड बताया द फर्स्ट हेड पहले सिर को, उसने वहां से एक जहरीला फल लिया और पहले सिर को बताया। I will eat this poisonous fruit and take revenge. अब वो कहता है आई विल मैं, विल ईट खाऊंगा, दिस पॉइजनस, दिस मीन्स इस, यानी कि यह पॉइजनस जहरीला फ्रूट फल, कि मैं यह जहरीला फल खाऊंगा, एंड टेक रिवेंज और क्या लूंगा, बदला लूंगा, किससे, पहले सिर से। अब वो कहता है कि मैं इस जहरीले फल को खाऊंगा और तुमसे बदला लूंगा। The first head yelled, the first head पहला, हेड सिर, येल्ड चिल्लाया, पहला सिर जो है यह सुनकर चिल्लाया, प्लीज डोंट ईट इट। अब वो उससे प्रार्थना करता है, कृपया डोंट ईट मत खाओ, इट इसे, कि कृपया इसे मत खाओ, इफ यू ईट इट कि यदि तुम इसे खा लोगे, बोथ ऑफ अस हम दोनों will die, both of us हम दोनों विल डाई मर जाएंगे, कि यदि तुम इसे खा लेते हो, यदि आप इसे खा लोगे तो हम दोनों मर जाएंगे क्योंकि ये जहरीला है। But the other head didn't bother, लेकिन जो दूसरा सिर था उसको यह सुनकर कोई परेशानी नहीं हुई। बॉदर परेशान होना, वह बिल्कुल भी परेशान नहीं हुआ। एंड और ate the poisonous fruit, ate खा लिया, यहाँ पर ईट की पास्ट फॉर्म है एट, खा लिया द पॉइजनस जहरीले फ्रूट फल को, और उसने उस जहरीले फल को खा लिया। दस और इस प्रकार both of them lost their lives.
दस इस प्रकार बोथ ऑफ देम उन दोनों ने लॉस्ट खो दिया देयर अपने लाइफ जीवन को, और इस तरीके से उन दोनों ने अपने जीवन को खो दिया, यानी कि उन दोनों की मृत्यु हो गई। अब इस स्टोरी से मॉरल क्या मिलता है, क्या सीख मिलती है? So moral is it takes two to make a quarrel but only one to end it. It takes कि किसी भी झगड़े को करने के लिए दो की ज़रूरत होती है, यानी कि हमें दो लोगों की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन उसे ख़त्म करने के लिए अकेला ही काफ़ी है। तो हमें कभी भी झगड़ा नहीं करना चाहिए। आई होप आपको ये कहानी बहुत अच्छी लगी होगी, आपने इससे नए नए वर्ड्स सीखे होंगे। तो आपने जो भी वर्ड्स इससे सीखे हैं आप उन्हें हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही मज़ेदार नई कहानी के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.